हेलो एवरीवन, स्वागत है दोस्तों फिर से एक बार अपने यूट्यूब चैनल फार्मा गैलेक्सी में। तो मैं आपको मेडिसिन की जानकारी बता रही हूँ। तो आज के इस वीडियो में मैं बताने वाली हूँ V wash plus liquid के बारे में। So V wash plus liquid ये एक इंटीमेट वॉश है जो कि प्राइवेट पार्ट, वजाइनल पार्ट को क्लीन करने के लिए यूज़ किया जाता है और जो हमारा वजाइनल पीएच होता है वो maintain करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ V wash होता क्या है, उसमें कौन से कंपोजिशन यूज़ किए जाते हैं, उसके साथ साथ V wash की पैकेजिंग और उसकी कीमत कितनी है और V wash हमें कितनी बार यूज़ करना चाहिए और कब करना चाहिए और V wash के उपयोग। तो ये सारी चीज़ें आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो जो मेरे चैनल पे न्यू है वो जाके सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। V wash आखिर होता क्या है? V wash फीमेल्स के Intimate area को क्लीन अथवा साफ करने के लिए बनाया गया है। ये एक स्पेशल हाइजीन प्रोडक्ट माना गया है। हमारा वजाइना का pH लेवल 3.5 से 4.5 के बीच होता है। फीमेल के जननांग में एक नेचुरल प्रोटेक्टिव लेयर होती है और वो नेचुरली एसिडिक होती है। इसका मेन फंक्शन यही होता है कि इन्फेक्शन को रोकने का काम ये करती है और ये प्रोटेक्टिव लेयर हमेशा बनी रहती है। पर नहाने के दौरान इसका इस्तेमाल ज़्यादा होता है, जैसे कि पानी अथवा साबुन के कारण वो लेयर धीरे धीरे टूट जाती है। इसका मेन रीज़न यही है कि pH लेवल का अधिक हो जाना। इसमें V wash का यूज़ किया जाता है। जब pH लेवल एसिडिक से ज़्यादा और भी ज़्यादा उसका pH बढ़ने लगे तो V wash का यूज़ करना चाहिए। V wash pH level को maintain करने का काम करता है। उसके साथ साथ V wash लैक्टोबैसिली के प्रोडक्शन को बढ़ावा देता है और जो हानिकारक बैक्टीरिया होते हैं उसका संक्रमण रोकने के लिए V wash use किया जाता है। अब हम देखते हैं कंपोजिशन V wash के। तो V wash में कौन से कौन से मेन इंग्रेडिएंट यूज़ किए गए हैं। फर्स्टली है tea tree oil और बैकथॉर्न ऑयल। इसके संयोजन से ये V wash तैयार किया गया है। ये वजाइना के लेवल को maintain करता है। उसके साथ साथ वजाइना में होने वाली खुजली, जलन, ड्राइनेस आदि समस्याओं से बचाता है। ये प्रोडक्ट वजाइनल पार्ट के लिए पूर्ण रूप से हाइजीन और सेफ माना गया है। तो अब हम देखते हैं पैकेजिंग ऑफ V wash. तो पैकेजिंग में दो पैकेजिंग आता है। ये एक 20 एम एल और 100 एम एल बॉटल में आता है। 20 एम एल बॉटल का प्राइस होता है फोर्टी फाइव रुपीज़ और 100 एम एल बॉटल का प्राइस होता है वन सेवेंटी सिक्स रुपीज़। तो अब हम देखते हैं V wash कब यूज़ करना चाहिए। जब वजाइना में खुजली, डिस्चार्ज, जलन, लालीपन, बदबू सूखापन मतलब ड्राइनेस और इरिटेशन, ये सारी चीज़ें जब होती है तब V wash का यूज़ करना चाहिए। उसके साथ साथ फीमेल्स नहाते समय उनको V wash करना चाहिए, पेशाब जाने के बाद V wash करना चाहिए और असुरक्षित यौन संबंध उसके उसके बाद आपको V wash का यूज़ करना चाहिए। और पीरियड्स के दौरान मतलब सैनिटरी नैपकिन के वजह से इन्फेक्शन फैलने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, तो पीरियड्स के दौरान आपको V wash करना चाहिए। उसके साथ साथ प्रेगनेंसी के दौरान जो वुमन प्रेग्नेंट रहते हैं उनको V wash का डेली इस्तेमाल करना चाहिए। तो गाइस नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है V wash का यूज़ कैसे करें। तो V wash की कुछ ड्रॉप्स आपके फिंगर या हथेली में लेके इंटीमेट एरिया को लगा के आप इसे सोप की तरह भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद पानी से इसे अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है और इसे बस आउटर लेयर या बाहर वाले जो पार्ट में ही इसे यूज़ करना है। Intimate area के अंदर इंसर्ट नहीं करना है, तो गलती से भी इंसर्ट हुआ तो आपको जलन हो सकती है। तो V wash का यूज़ ऐसे करना है। तो गाइस नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है V wash का इस्तेमाल दिन में कितनी बार करना चाहिए या कितनी बार हम कर सकते हैं। तो V wash का यूज़ दिन में दो बार आप कर सकते हैं और आपको V wash हर रोज़ यूज़ करना है। इसके कारण आपका pH maintain होगा। वजाइनल जो pH है maintain होने के कारण आपको जो इन्फेक्शन की समस्या रहती है वो भी दूर हो जाएंगी। तो ऐसे आपको इसका इस्तेमाल करना है। सो होप गाइस आपको इस वीडियो में V wash के रिलेटेड सभी जानकारी अच्छी तरह से मिल गई होंगी। तो आपको किसी और मेडिसिन के बारे में या किसी प्रोडक्ट के बारे में जानकारी चाहिए हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कर देना और जो भी मेरे चैनल पे न्यू है वो जाके सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। 90% लोग मेरे चैनल को देखते तो है पर सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी मत करना। सब्सक्रिप्शन एकदम फ्री है, आप जल्दी से जाके सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। Thanks for watching.